आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, हमें क्वेश्चन दिया हुआ है समीकरण x की power seven plus fourteen x की power five plus sixteen x cube plus thirteen x thirty x minus के five hundred sixty equal to zero के कितने वास्तविक मूल होंगे। तो देखो मैं इसको एफ एक्स के बराबर मान लेता हूं। Suppose f x equal to x की power seven plus fourteen times into x की पावर फाइव प्लस के सोलह एक्स क्यूब प्लस के थर्टी एक्स माइनस के five sixty equal to zero. अब मैं क्या करता हूं, बेसिकली इस फलन का अवकलन ज्ञात करता हूं, यानी एफ डैश एक्स का मान निकालता हूं। तो देखो हम जानते हैं चूंकि d y by d x of x की पावर जो एन होता है उसके अवकलन का मान क्या होता है, एन टाइम्स इंटू एक्स की पावर एन माइनस के वन। तो यहां से हम कह सकते हैं सेवन एक्स की पावर सिक्स प्लस चौदह पंजे सत्तर इंटू एक्स की पावर चार प्लस सोलह इंटू तीन अड़तालीस एक्स स्क्वायर प्लस के तीस। तो दो, तो देखो बेसिकली ये हमारा एक पॉजिटिव क्वांटिटी है क्योंकि एक्स स्क्वायर हमेशा धनात्मक मान देता है, एक्स की पावर चार भी सदैव धनात्मक मान देता है और एक्स की पावर सिक्स भी हमेशा धनात्मक मान देता है। अगर x इक्वल टू जीरो भी हो ना, तब बेसिकली एफ डैश एक्स का मान बेसिकली न्यूनतम मान हमारा तीस है, ठीक है ना। तो हम कह सकते हैं कि जो एफ डैश एक्स है वो हमारा always greater than equal to zero, always greater than zero है, इक्वल टू भी नहीं, always greater than zero for all x belongs to real. तो इसका मतलब क्या है कि एफ एक्स हमारा एक निरंतर वर्धमान फलन है, एफ एक्स हमारा निरंतर वर्धमान फलन है, यानी सदैव बढ़ता जा रहा है। जैसे जैसे एक्स की वैल्यू बढ़ती जा रही है वैसे वैसे हमारा एफ एक्स भी बढ़ता जा रहा है। तो अगर देखो यहाँ पर अगर हम एफ ऑफ माइनस इनफाइनाइट का मान निकालते हैं तो हमें क्या मिलेगा, चूंकि माइनस इनफाइनाइट की पावर बेसिकली ऑड है तो माइनस इनफाइनाइट ही मिलेगा और एफ ऑफ इनफाइनाइट का मान हमें इनफाइनाइट मिलेगा। तो बेसिकली अगर हम इसका एक रैंडम ग्राफ प्लॉट करें जो कि एक्चुअल में इसका ग्राफ नहीं है, सपोज करो कि माइनस इनफाइनाइट पर इनफाइनाइट दर्शा रहा है, इनफाइनाइट पर इनफाइनाइट दर्शा रहा है और ये ग्राफ हमारा लगातार बढ़ता जा रहा है, यानी कहीं भी ऐसा नहीं है कि कहीं भी मैक्सिमम हुआ, लगातार बस बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो माइनस इनफाइनाइट पर यहाँ पर है, इनफाइनाइट पर यहाँ पर, यहाँ पर पहुंच गया, तो कहीं ना कहीं तो एक जगह तो ऐसी होगी जहां पर ये एक्स अक्ष को काटा होगा। तो जहां पर कोई भी फलन का ग्राफ हमारा एक्स अक्ष को काटता है बेसिकली वो उस समीकरण का मूल होता है। तो यहां से हम कह सकते हैं कि इस समीकरण का केवल एक ही वास्तविक मूल होगा, ये हमारा एक्स अक्ष और ये हमारा वाई अक्ष। तो इस समीकरण के कितने वास्तविक मूल हैं? इस समीकरण के बेसिकली हमारे एक वास्तविक मूल है। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर है। इस समीकरण के केवल एक ही वास्तविक मूल है, यही हमारे क्वेश्चन का आंसर है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, आई आई टी, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।